मैं बताया आपको आखरी सकाफ benefit क्या है जूसरे श्रिप्ट में आगये हैं हम बात कर रहे हैं कि हम नहीं जो शॉर्टिंग का जो इसका बेनिफिट क्या होता है तो एक एक ढाद में देताहूं जहां आप देखेंगे कि घंट वोकाम को मैं काफी कम टाइम में कर चुका हूँ, देकि, चलिए, मेरे पास एक data table मान दीजी आता है, मैं यहां पर persons के name देता हूँ, मान देजी यह कि हमारे पास product के sale है, मैं यहां पर नीचे ड्रैग कर देता हूं और यह प्रोड़क्ट शेल है और मेरे प्रोड़क्ट शेल काफी ज़्यादा है 30, 35, 40, 100, 200, 1500 ऐसे जो की कॉलंब आई जा है मैं यहां पर डेटा राद लेए इस तरह का डेटा मिला निया तो कि मैंने आपके सामने कुछ स्केंट्स में त्याल कर दिया है मुझे कि इस डेटा पर करना क्या है? मुझे करना है कि हर डेटा के बाद एक ग्लैक लाइन आड़ करनी है यहां पर इसको percentage का सेंबल लेना है क्योंकि यह क्या है sales है मुझे इसका target एजीब निकालना है मुझे हर number को 70 से divide करना है इसको नीचे के तरफ drag करना है और इसके percentage का सेंबल लगाना है मतलब कि 27 लेक्ट वर्दी से 39 परसेंट अचीब किया ड्यालीश से लिवा मतलब कि अपने target का 60 परसेंट अचीब किया इस अब प्रोल्म है कि मुझे एक काम हर कॉलम्न के लिए करना पड़ेगा हर कॉलम्न के लिए तो सुधीर जी क्या लगता है कितना टाइम लगेगा है इसमें अर्वीन जी अच्छा काशा टाइम जाएगा इस काम करने के लिए अगर सौ कॉलम्न है तो आप बहुत ही फास कीजिएगा तो एक कॉलम्न काम मुझे से 40 सकेंड में कर पाईएगा फिर भी आपको जो एक गंटे कास पस लग जाएगा अब इसी काम को देखिए मैं बहुत ही कम टाइम में करना हूँ मैंने क्या किया इसके उपर एक ब्लैंक रो इंसर्ट किया सबसे पहला है कि हर कॉलम के बाद एक ब्लैंक को एड करना तो जो मेथोड मैंने बताया था अभी रो एड करने का उसी मेथोड को हम कॉलम पे अपलाई करते हैं पपी किया और पेज कर दिया क्योंकि हम सौर्टिंग कॉलम भाई भी तो कर जाकते हैं इसके नीचे मुझे हैडिंग कर चाहिए इसके नीचे हमने हैडिंग डाल दिया परसेंटेज का और यहां पर आया मैं रोट यहां से कॉस्टम शॉर्ट में गया और यहां पर लेफ्ट टॉर्ट कर दिया हमने फिर रोवन के अकॉर्डिंग मैंने शॉर्ट कर दी तो हर एक के बाद हमारा ब्लैंक लाइन आ अब मैं इसको डिलीट कर देता हूं उपर वाले को भी एक काम तो हमने आधा काम कर लिया लेकिन फिर भी हर सेल में जाके मुझे इंट्री करनी है इस तरह से करना है इसको भी किया जा सकता है इसके लिए हमें हेल्फ करेगा फाइन स्लेक्ट इसको नीचे के तरह हम ड्रैक करते हैं के यहांँ जाते है यहां पे नंबर में रीला डिया अच्चा अंगा को हाट इसने ब्लैंग हाँ, पूरे स्लेक्टे अरिए ने जहां-जहां ब्लैंग होगा उसको स्लेक्ट कर दे मुझे कि मुझे इसको डिवाई बाई बाई स्वेंट्री करना है अब मैं नॉर्मल एंटर मारूंगा तो क्या होगा कि सिर्फ सीटू पर ही मुला अप्राई होगा लेकिंगे कंट्रोल एंटर प्रेस कर दता हूं तो पूरा स्लेक्टेड में हो जाए गया अब बताता हूं आपको कि कभी-कभी आप एक selected एरिया को सेलेक्ट करके कुछ भी टाइप करके नॉर्मल एंटर मारोगे तो इस तरह चाइप होता है लेकिन आप एंटरे के जगवा पे करें तो पूरे एरिया में कौपी-पेस्ट कर देता है तो शेम चीज हमने कि सलेक्शन किया हुआ था ब्लांग किया हुआ तो जब मैंने इसको for इंटरे प्पेस्ट की जो भी सलेक्टव था तो कि ब्लांग था सब पर फॉर्मॉला कौपीपेस्ट हो गया और जाईशे बद जो काम गंटों का था हमने छोटी सी त्रिक से उस काम को कुछ मिनट्स में एक दो मिनट्स में हमने कवर कर दिया तो अरवीन जी कैसे लगी आपको में एक्जामपल तो कहने के मतलब नहीं समझा आप लोगों के सेम काम करना पड़ सकता है बट क्या है कि आप इस तरह से सोच तो सकते हैं जब आपके पास आपके ओफिस की प्रॉलम आएगा इस तरह से सोच सकते हैं कि जैसे मैंने अभी सोचा है का के अचली हमें और बढ़ खत्न कर दिया तो मंसर्ट में चलते हैं इंसर्ट में स्टार्ट करते एं पिवर्ट टेबल जो कि काफी इंपोर्टेंट पार्ट है पिवरेटेबल को ध्यान से देखेगा और अच्छी से प्रैक्टिस कीजिए पिवरेटेबल पर आपने कमांड कर लिया तो अपने ऑफिस की 60% से उपर रिपोड्स पर आपने कमांड कर लिया तो पिवरेटेबल इस दा इन्क्रटेंट पार्ट सब्सक्राइब करता है डेटा को समझ लिए कि अपका डेटा को समझ लिया जाने इपर अप्लाइब पीवर्ट में कोई कोई ब्लांक हेडिंग नी चाहिए बना पीवर्ट लगेगा ही नहीं और अगर पूरीत्र से ब्लांक रो है तो नीद उसलेट। कि आप परे डेटा को स्लेक्ट करें अधर वाइज नहीं है तो यहां अप्लाई कर सकते हैं अब पिवट आप जदा अप्लाई नहीं करते हैं और आप कर्फूजन है कि इसके अंदर क्या है क्या नहीं है रिक्वंडेट पिवट टेबल का इस्तिमाल कर सकते हैं यह क्या करेगा कि आपके पिवट को देखेगा और इसमें से उप्रिक्ट करेगा कि कितने तरह के पिवट इस पे लगाया जा सकते हैं जितनी पीबट लगाए जा सकते हैं यहां प्रेस करें आपको देदेगा आप सेलेक्ट किजिए और अप्लाइगे नहीं तो आप वापस आईए यहां पे पीबट टेबल और ओके एक नई सीट में आपको देदेगा यहां आप देख पा रहे हैं कि आपके हेडिंग से मैं अब आपको इसको उठाके इन चारों में से किसी एकम रखना और यहां पे रिपोर्ट आपका त्यार होते जाएगा तो आपको पता होना चाहिए कि आप को चाहिए किस सेल्स मोड में किस पर्शन ने कितनी क्वांटिटी सेल की है धान रखेगा किस सेल्स मोड में किस कि ऊठाब कर रहा हूं कि Sales Mode को इठाके हम रहों में रखता हो, Name को उठाके column में रहां नेचेなく चैनल सप्रमें रखते स्क बशन नहीं है चाहिए और यहां और हम नन्बर्द को सक्वेषा होde अगर नंबर नहीं होता इसमें टेक्स्ट होता तो काउंट अब दा क्वांटिटी आता है तो जिसके काल्कुलेशन करनी है साम काउंट आर्रेंज मिनमा मैक्सिमम ऐसे डेटा तो हम यहां वैलू सेक्षिन में रखते हैं और कुछ तरह से रिपोर्ट में जाता है लेकि एक औ हो जाता है कि उसकेस में आप नेम को ठाएं और सेल्स मोड के लिए इसका सब्सक्राइब बना दें तो कुछ इस तरह से रिपोर्ट आपके सामने बन के आता है अब इसमें जो दिखाए है एफल यहां पर प्लस मैंगर इसको फ्लैप्स एक्सपेंड कहते हैं आप यहां जा कर सकते हैं लेकि प्रॉल्म है अगर आपको किसी को रिपोर्ट एक पीपर टिबल देजना है तो तो थीक है बढ़ना कभी कभी क्या होता है कि हम उसको कॉपी पेस्ट करते हैं और फिफ देजते हैं तो वहां पर प्रॉल्म होगा क्योंकि जब मैं इस कॉलम कॉपी जो कॉपी करके मैं यहां पेस्ट करूंगा तो पते नहीं चलेगा कि सेल्स मोड क्या है और आपका पर्सन के नेम कौन से इकी कॉलम में आजाएगा ना पूरा कि मुझे पीवर में चाहिए कि अलब कॉलन में होने कि इसके बिदेबल्स में आओंगा रिपोर्ट ल्याउट पर जाओंगा और यहां यहां पर देखिए आपका तरस टैप आउटरर फॉर्म में टैपर फॉर्म देशकते हैं कुछ इस तरह सामने आ जाएगा अब इसमीट देखिए यहां पर सब्सक्राइब लापका चाहिए तो रख़िये एक च्निक करकाना है क्लिक कीजिए च्छोटी से बिरा देता है अब मानें इस डेटा को मैं कौपी करके और किसी अलग शेल पर रखता हूं और फिर इसी फिल्टर अप्लाई करता हूं को पता है कि नीचे कई सारे बहुत सारे परसुंस है तो मुझे यहां पर रिक्वाइर है कि मैं हर एक के नीचे इस तरह से क्लिक करो हर कि के नीचे इस तरह से ड्रैग करो बट एक-एक करके मुझे हो जाएगा करना तो पीवट के अंदर कर जाकते हैं सेम यहां डिजाइन में जहां आपके लेयाओट सोलेक्ट किया था उसी की नीचे आप देखेंगे रिपोर आल आइटम लेबल नहां दिख रहा हो रिपीट आल आइटम लेबल क्लिक किजिए यह आपका रिपीट हो जाएगा तो फिर मुझे इसके नीचे का ब्लैंक लाइन आड करने हैं यहां पर इंसर्ट ब्लैंक लाइन कि ध्यान देखेंगा यह आपको तुराजम थाटीन ओन वर्ड मिलेगा इसीचर उससे पुराज अब मुझे वापस सही करना है नॉर्मल करना मुझे रिपीट नहीं चाहिए तो यहां से आप ब्लैंक लाइन कर सकते हैं और यही पर दूड नॉट रिपीट करना है तो नॉमली सेलेट करके आप मौर्ज नहीं कर सकते हैं मौर्ज नहीं कर सकते हैं मौर्ज करने के लिए आपको यहां पर आना पड़ेगा पिपर टेबल ऑप्शन्स और यहां पर मौर्ज एंसेंटर सेल्स बित लेवल इसको क्लिक कीजिए एक कीजिए यह आपका मौर्ज जाएगा इस तरह से अब एक चीज और आती है कि माली जी मुझे एफिलेटेड में टीटू का 1240 इसका टोटल है कैसे हुआ पर समझ में आएगी बाद रोच सारी सुआ कैसे तो उसके लिए आपको क्या करेंगे डेटा चेक करेंगे तो आप जस इस पर डबल क्लिक कीजिए एक नई शीट पे पूरा डेटा कॉपी पेस्ट हो जाए जस डबल क्लिक करना है जीस भी टोटल के आज इसका डेटा एक न यहां पर कॉपी पेस्ट होके एक नई शीट पर आगया अब बेनिफिट करी करता है कि जब कहीं पर डबल क्लिक करते हैं इस तरह से कुछ लोगों को डबल क्लिक करने के आदत होती है उनको प्रॉलम हो जाएगे तो आप यहां राइट क्लिक करके पिबट टेबल ऑप्शन पे जाए और यहां डेटा में यहां पर कर दीजिए अनेबल सो डिटेल्स को और चेक अब इसमें नहीं करबाए इसको उटा सकते है अब यहां पर गरता हूं मैं यहां से मैं को अटा दद था उट बेगा जो आप यहां पर एक कॉल्म रखते से मैं पर सिर्व और कॉंटेटी रखा तो यहां कौलम में कुछ नहीं है तेकि जैसे मैंने MRP को यहां रखा तो यहां पर वैलू आ गया वैलू इंब बताता है कि आप जो इसमें वैलू फिल्ट में जो आप डिखेंगे वह आप कॉलम बाइच आगे इंक्रीज होगा आप यहां इसको वैलू को यहां नीचे रखेंगे तो कुछ इस तरह से वन बाइवर मन के बोट आ जाएगा या उठा कि इस पर रखेंगे तो इस तरह से आएगा अब बाइड़फोल सम है आप इसमें किसकी काल्कुलेशन चेंज कर सकते हों यह सम आफ मर्प के बगल में पर अटेंगल होता है उस पर क्लिक कीजिए वैलू फिल्स सेटिंग पर आएगे और यहां पर आप आवरेज या जो भी कल्कुलेशन चाहिए उस कल्कुलेशन को सेलेक्ट कर लिजिए यहां पर आपको कुछी सेलेक्ट हो जाएगा अब यहां इसकी डेशनल परिट बढ़ रह अब इसमें चीज़ और करते हैं इसके ऊपर आप मालेशन कोई चार्स अगरा अगरा एड़ करना हो तो कैसे आड़ करें जैसे डिजाइन में आते हैं तो पिपर चार्ट आपको दीथे इस पर क्लिक किजिए और जो चार्ट आपको है अपके अग्वार्मेंट को फिट बेढ़ता है उसको स्लेक्ट किजिए और एड़ करें यह चार्ड आपके डेटा के सांथ कनेक्टर होता है अब जो रही नही पर नेम बार जाट नेंगे में लेजन पर डाल दिया तो कुछ सी तरह से रीपोर्ट होगी है इस तरह से तो आप अपना प्ने प्लाइब चार्ट और टि मंटाक को जब चार्ट होगा देख मैं आक यहां देखिये फॉर्मेड है है डिजाइन डिजाइन पर चार्ट को प्लाइब है अगर आप पिवर्ट को सेलेक्ट किएगा तो भीवर्ट के के कौर्डिंग आए तो पीवर्ट में हमने जर्ब चार्ट लगा लिया तो अब बात करते हैं हम करता हूं तो इस वह पर हमेशा करता हुए पर करके नहीं है कि जब मैं राइट क्लिक करकेश को शौट कर सकता हूं कि इसके क्लिक करके हम शौर्ट नहीं सिर्फ वैल्यू चौर्ट होता हम या राइट लिक करके मैं इसको कर देता हूं पिपटेबल ऑफिस्ट में अनमर्ज अभी भी आप इसको क्लिक करके शौर्ट कर सकते हैं तो इसके होने एकारण मतलब की मार्ज होने एकारण short नहीं हो रहा था और short आप column भाई भी कर सकते हैं मैं क्या कर रहा हूं कि मैं यहां पर आ रहा हूं और मैं product को उठाके column में लखता हूं तो मैं column की accordingly short कर सकता हूं यहां पर आप यहां से फिल्टर को फिल्टर कर सकते हो अब मैं कर सकते हो और इसी में यहां पर क्लिक किये तो यहां जो लेबल फिल्टर है वह आपके इस नेम पर वर्क करता है जो condition apply होती है लेकिए अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर टॉप 3 कर दिया और मेरा टॉप 3 फिल्टर है उसके बाद इसमें हम बात करते हैं माले जो शॉर्टिंग ही कर रहा है नकि शॉर्टिंग आपके हिसाब से नहीं हो पा रही है तो राइट क्लिक कि इदर शॉर्ट करते हैं तो यहां मोर शॉर्ट पर आईए करके हैं कि अपर शॉर्ट करते हैं इसके शॉर्ट करना को सलेक्ट करके करना करना यह आपके बास लाज़ डेटा आफ फिल्ड आपने रख रखे हैं उस केस इसका यूज कर सकते हैं लाकżenie की एक हसाइट को लिया और फिट्र में रख लिया यहां पर हमारा फिल्ट्र हो करता है इस तरह से पूरी की पूरी पेज को फिल्टर करता है कि अपनी हिसाब से मुझे करना होता है मैं चाहता हूँ योगेश जो है सबसे टॉप प्यानों चाहिए तो मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ और यहीं पर आता है मूँग हमेशा इस पर होता है आपके फिल्ट पर होता है कि कल लेदे बिता तो होता है अब मैं मूँव योगेश टूप बिगनिंग कर दिया तो सबसे ऊपर चाहिए जहां इसको बेजना चाहिए वहां आप इसको भेज सकते हैं कॉलंबाइज भी और यहां मूँव से लेकिन मूँव से चल्ड़ा इंपर्टिंट है हमारा फिल्टर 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 ग्रू ग्रूपिंग क्या होता है जालेजे इस बारे बात को जैसे कि मैंने यहां पर छोटा सब्सक्राइब काई डेटा इसमें योगेश है मोहन है तीना है तीनों जो है इन हाउस है मुझे इन तीनों को सेलेक्ट करके एक जगरा में इन हाउस दिखाना है तो तीना मोहन और इहां मारा ग्रूप बना गया है यहां देखेंके खर नेम और नेम काम यहां को मैं यहां से रहने कीजहता हूं नेव को यहां से रिमूफ कर देता हूं अब इस ग्रूप यहां के लिगत है इसको चेंज कर जा safe स्राइब किसी भी टैक्स को सेट सकते एक एक से जाधर चैन्स करने टीनली इमिली चैंज किया जा सकता है लेकिन मुझे नमबर फिल्टर करना है कि किस रेंज कि किस रेंज की कितने और रहा है कि इंसर्ट फिवर लगाता हूं एक नया और मैं यहां पे अपनी quantity को यहां रख देता हूँ और id को बढ़ा देता हूँ value में और sum of के जगा पे मैं count कर देता हूँ तो यहां 10 quantity की 116 order आया है 11 की 11 order आया है 12 quantity की आया है तो मैं क्या करूंगा right click group यहां पे minimum or maximum automatically आया जाएगा minimum or maximum जो है यहां पे आप देख पा रहा है कि automatic आ रहा है इसमें नीचे देखिए by लिखा हुआ है कि कितना group होना चाहिए तो 10 है इसको काम और ज्यादा कर सकते हैं सब को change की जा सकते हैं सब को change की जा सकते हैं आप के सामने group हो गया कुछी तरह से आप group कर सकते हैं किसको भी हमें date पुठाया रख दियां तो date इस तरह से देखिए मन्त बाइल अटोमेंटिक ग्रूप हो गया है मैं राइट क्लिक करके इसको अन ग्रूप कर देता हूं आप अपनी हिसाब से यहां group कर सकते हैं मन्त मैं मांत और क्वार्टर दोनों चाहिए दानी ग्रूप और यहां पर एयर करता हूं तो हमारा एयर भी होता है कि एक से जड़ा सेलेक्ट कर सकते हैं मैं मालगे देज बाइज करना लेगे मुझे पंद्रा बनानी का गैप चाहिए फिप्टीन ने स्लेक्ट कर लिया तो यह दिखिए हां पर फिप्टीन का ग्रूप आ गया इसके सामने जो भी वैलू रखेंगे वह आपका समूझ आए इस तरह से तो देज को ग्रूप किया जा सकता है ग्रूप समयना आगा आप लोगो इस ग्रूपी के ऊपर एक प्रोजेक्ट होगा तो बेटर रहेगा एक मैं फाइल उपन करना हूँ कि यह पास एक डेटा है अधार जो थाम स्पेशन करते हैं या पर जो अपना कार्ड शेप करते हैं उनका हमारे पास एक डेटा है इसमें कभी एक पर्शन एक ही रेट में कई बार मनेकी इसका इन्प्री है क्योंकि जितना बार उपना थम इंपरेशन दिया है या जितना वार उसने अपना कार्ड को यूज किया है यहां में उस सब का रिकॉर्ड आता है तो बस मुझे चेक करना है किस पर्शन ने किस दिन में कार्ड शेप किया है मतलब यह पर्जेंट था इस दिन नहीं किया है अप्सेंट तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूं मैं पर्शन आप दे नेम देता हूं इसकेंट को यहां कॉलम में लगता हूं तो कॉलम में लगते कुछ इस तरह से हो गया इस तरह से तो मैं सबसे पर इसको अनग्रूप करता हूं फिर वापस इसको मैं डेवाज ग्रूप करता हूं ताकि एक डेट एक बार ही है डेजबाज ग्रूप करने से कह हुआ हूआ कि इसमें एक डेट देकी 17 तारिक दिख रहा है ना 17,17,17,17, चेले प्रॉश्च भी हमें यहां बार है एक बार यहां पर नहीं है इस ब्लांग नहीए यहां पर जो चाहिए राइट क्लिक किया मैंने किया पिबर टेबल ऑप्शन्स और मैं यहाँ पे देखिए 4 MPT सेल्स सो हमने यहाँ पे कर दिया 0 बट मुझे इसमें जो टोटल इन फिल्टर है वो मैं हटाना चाहता हूँ पिबर टेबल में गया टोटल इन फिल्टर को मैं हाँ से रिमूव कर गया अब मुझे जो प्रिंट आउट देनी है उसमें यह नंबर नहीं चाहिए मुझे चाहिए अब से परचेंट इसके लिए हम कस्तम फॉर्मेटिंग का इस्तिमाल करें राइट क्लिक फॉर्मेट सेल कस्तम यहां पर आप देथे ए जो पॉजिटिव नंबर होता है उसके सामने पी आजाएगा फिर मैं यहां पर सेमी कॉलन देता हूँ और नेगेटिव नंबर के लिए ब्लैंक छोड़ देता हूँ और जीरो के लिए एक लिए कर लेता हूँ में चार इसके अंदर चार Stat坊 होते हैं सामने में इसे सामएम पहर वहते हैं पहला आप उसे पॉजिटिव नंबर Magic नंबर तीस्रा नंबर équम यहां को सफक्कर कैसि अलुट गया होता है सेमी प्लड कैसे प्महेगदिरोस सेमी कॉलन तो मैंने इसका फिलन दिया है तो सिर्फ टेक्स ही होगा नंबर हो जाएगा निगेटिव नंबर इसमें नहीं है इसको ब्लैंक चोड़ दिया और जीवर के लिए हमने एक कर दिया तो आप देखिए यहां में हमाँ डेटा शो हो गया अब इसमें चाहता हूं जो रेड कलर हो जाए जो अप्षेंट है तो मैं रेड कलर भी कस्तम फॉर्मेटिंग से कर सकता हूं जहां पर यह था यह के आगे जस्वाइर बैकित में रेड लिंग देंगा इसमें अगला आता है कि मेरे पास डेटा तो है लेकि उसमें इन और आउट है कब इन हुआ है कब आउट हुआ है और मुझे रिपोर्ट चाहिए कि भाई नेम इन टाइम और आउट टाइम इसको हम डेवाइज ग्रूप कर देखते हैं इसके बाद हम इन को उठाक रहते हैं वैलू में और आउट को रहा है एक काउंट के जगापे हम इसको इन को कर देखते हैं मिनमम कि सबसे पहले कब इंट्रिव वा था और आउट को कर देखते हैं मैक्सिमम सबसे बाद में एक्जिट कब हुआ है और फिर राइट क्लिक करके में जाता हूँ यहाँ फॉर्मेट पिवर्टेबल ऑप्शन में और ब्लैंक सिल में मैं यहाँ पे ए लिख देता हूँ इसको जीरो नहीं करता हूँ अब इस तरह के नंबर आया है इसको सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करके इसको टाइम में अप्लाइब कर दीजिए राइट क्लिक कीजिए पिवर्टेबल ऑप्शन और टोटल फिल्टर में इसकी टोटलिंग जो है और यहाँ पे मैक्स इन है इसके जब़ाद पे इन लिखिए इस पेस द कर सकते हैं को टाइट आप लोगों इसमें अब पिवर्टेबल में हम बात करते हैं कैल्कुलेशन अब मैं कहा रखता हूं कि मैं MRP रखता हूं बड़ेट टैक्स और यह जो टोटल को बड़ा है उसको हटा रखता हूं मैं इसको एक अलग सीट मिले जाता हूं डेटा को कि अगर दुबारा से जोइन कीजिए प्लीज आपनों दुबारा से जोइन कीजिए कि अगरा से जोइन कीजिए बड़ेशन कि अगरा से जोइन कीजिए प्लीज आपनों दुबारा रखता हूं अब इसमें जैसे की डेटा है हमारे पास तो इसमें पीबर मनाते हैं और इस पीबट में हमने यहां पर नेम को लेते हैं और यहां पर स्लेक करते हैं और हमने यहां पर क्वांटिटी ले लिए आपर आपर मर्पी है तो मर्पी का भी आइवरेज ले लेते हैं अब प्रॉलम है कि मुझे यहां पर अमांट चाहिए और मेरे डेटा में अमांट की कैल्कुलेशन देए क्वांटिटी को मुझे मर्पी के साथ मर्टिप्लाई करना है और मैं इस चीज डेटा के अंदर नहीं करना चाहिए क्योंकि डेटा कहीं से लिंक है आपको कॉप्य पेस करना पड़ता इस कारण से तो यहां हम आते हैं प्रिवर्टेबल के अनलाईज में यहां आपको फिल्ड आइटम सेट दिख रहा होगा इसी में आते हैं कैल्कुलेटेड फिल्ड इस कैल्कुलेटेड फिल्ड में आते हैं और यहां पर मैं लिख देता हूं अमांट और फिर यहां पर हम दो फिल्ड को चूज करते हैं जिसे कि हमने ले लिया कि quantity insert किया multiply by MRP और इसको add कर लिया तो आप देख रहे हैं यहां पर sum of the amount create खुए लिया कि इसमें और मैंने टैक्स निकालना है तो यहां पर कैलिबूरेटिव फिल्ड में आते हैं यहां पर इस जीएस्टी 18 परसंट चाहिए हमें मैं यहां amount insert किया इसको multiply by 18% यहां वारा जीएस्टी निकल किया प्रश्चन यहां आता है कि मैं यहां पर जास्ट मत्हमेंटल कल्कुलेशन प्लस मैंश डिवाइड ही कर सकता हूं यह एक्सल वरक्षीट के फंक्सिन लगा सकता हूं जैसे कि क्रेंख पीवत्टेबल में जाएंगे investigatorsfires已經 कल्कृलेटइट फिल और यहां यहां पर इसलेकर लेते हैं अपना जीएस्टी और इसको यहां यहीं नहीं इस पर आप जो है complicated formula होते हैं जैसे कि मुझे पास यहां है और मैं चाहता हूं इसके अंदर इस का formula add करना कि जो 20,000 से नीचे सेल हुआ है उसको 5000 का incentive देना है 20,000 से 25,000 के बीच वाले को 3000 और गेटे दें 25,000 वाले quantity को हमें 30,000 देना है तो calculate field में आते हैं यहां पर INC और यहां पर हम if condition लगा देते हैं कि if यहां पर हमने quantity को select किया quantity is less than equal to 20,000 और यहां पर आएगा 5000 का incentive again if हमने quantity को लिया और बोला अगर यह less than equal to 25,000 है तो otherwise 20,000 और दो if लगा है तो दो ब्राइक लोज करेंगे और इसको add करेंगे किस तरह से हम field to field के अंदर calculation करेंगे and field to field calculation के बाद हम आगर बढ़ते इसमें कि मुझे अगर field to field calculation नहीं चाहिए मुझे between the calculation चाहिए जैसे कि मैं में मन्त बाइस अपना निकालता हूँ शेयर अब मुझे यहां चाहिए contribution कि किस महीने में साल का कितना परसेंट से हुआ है मतला कि मुझे हर नंबर को नीचे वाले नंबर टोटल से डिवाइट करना है तो मैं एक quantity को उठा के एक बाद यहां और रख जैता हूँ जी हां आप एक फिल्ड को more than one time रख सकते हैं सिर्फ value वाले section में बाकी section में नहीं तो यहां पर value fill setting में हम आते हैं यहां पर show value as पर जाते हैं यहां पर जहां पर by default होता है नू calculation अब इस नू calculation को select करते हैं और यहां पर हमारे पास जो options है percentage of दिख रहा है यहां पर percentage of हमने कर लिए grand total जो total नहीं grand total एक contribution आ गया percentage of grand total जो सिर्फ grand total से किया जा सकता है जिसने मान लेजिए कि मैं अपने data के नीचे ताड़ के रैप कर देता हूँ कर देता हूँ कर देता हूँ हमारा टार्गेव जो है वो थाकी थाटी थावद गया तो उसे ज्यादा भी है प्यूबर टेबल पर हम आते हैं मन्त मैं हटा देता हूँ और इसको भी हटा देता हूँ हमें sales mode देता हूँ तो यहां पर मैं target reflect नहीं कर रहा है तो क्योंकि हमने data में किसी भी तरह का change करते हैं तो आपको यहां refresh करते हैं तो effect हो जाता है बट हमारे जो data है इस data में हम नहीं data add की है क्योंकि pivot हमारा तो यही पर 3914 तक ही लगा है ना तो उस case में हमें अपने data को resize करना होगा हम यहां आते हैं चेंज data source और वापस हम data को resize करते हैं मैं वापस resize करते हैं अब target अब मुझे क्या करना है तो यहां पर यहां पर सेटिंग में percentage of sales mode और यहां पर अब आप अब आप इसना और भी चीज़े हैं जैसे कि आप देखें percentage of total percentage of total परेंट टोटल आपका डिफ्रेंज डिफ्रेंज परसेंटेज आप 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 करके देखेगा प्रॉलम होगी तो मुझे कॉल किजीगा हम आपको explain करना अब पीवट का 2007 अभी पीवट हम discuss कर रहे है अब अगला जो option आता है external pivot table पीवट को हम भाग में पढ़ेंगे तो सही रहेगा क्योंकि एक बाग में पढ़ने से आप लोगों confusion हो सकती है तो part two अगर हम कल करें तो बिटर रहेगा